इस वीडियो में हम फिनॉल की next chemical reaction, naming reaction, Hauben Hoesch reaction को डिस्कस करेंगे। इसके पहले हमने गाटरमान सिंथेसिस रिएक्शन देखी थी। यह रिएक्शन भी गाटरमान सिंथेसिस के समान ही रिएक्शन है। इस रिएक्शन में जो पॉलीहाइड्रिक फिनॉल होता है, पॉलीहाइड्रिक का मीनिंग जिसमें तीन, दो या दो से अधिक OH ग्रुप प्रेजेंट होते हैं, तो जो पॉलीहाइड्रिक फिनॉल होता है उसकी रिएक्शन करवाते हैं एल्किल साइनाइड तथा हाइड्रोजन क्लोराइड के साथ एल्यूमिनियम ट्राइक्लोराइड की प्रेजेंस में। तो इनकी रिएक्शन के द्वारा एक कंपाउंड बनता है जिसका नाम होता है कीटीमीन। वो जो कीटीमीन कंपाउंड होता है, जब उसका एक्वस एसिड के साथ हाइड्रोलिसिस करवाया जाता है तब जाकर पॉलीहाइड्रोक्सी एसिटोफिनॉन या इसी को बोलते हैं two four six tri hydroxy acetophenone का फॉर्मेशन होता है। मीन्स जो ये जो पॉलीहाइड्रिक फिनॉल होता है इसका जो फर्स्ट कार्बन होता है इस पोजीशन पर C O C H three group आकर अटैच हो जाता है। इस टाइप से पॉलीहाइड्रिक फिनॉल से पॉलीहाइड्रोक्सी एसिटोफिनॉन का फॉर्मेशन होता है। हम आगे इसकी मैकेनिज्म देखेंगे। मैकेनिज्म में सबसे फर्स्ट में जो HCl होता है, हाइड्रोजन क्लोराइड होता है, वो H प्लस और Cl माइनस आयंस में ब्रेकडाउन होता है, उसका H प्लस बनता है, Cl माइनस बनता है। फिर नेक्स्ट रिएक्शन में जो एल्काइल साइनाइड था उससे जो H प्लस है वो रिएक्ट करता है। यहाँ पर जो H प्लस होता है ये इस नाइट्रोजन के साथ जुड़ता है। इस नाइट्रोजन में यहाँ पर लोन पेयर होता है तो एक इलेक्ट्रॉन के साथ ये हाइड्रोजन बॉन्ड बना लेता है, तो यहाँ पर NH पॉजिटिव के फॉर्म में ये बन जाता है। ये जो कंपाउंड है इस टाइप से भी हो सकता है। मीन्स यहाँ का जो ये ट्रिपल बॉन्ड है इनमें से एक बॉन्ड अगर ब्रेक हो जाए तो यहाँ पर वैलेंसी जनरेट हो जाएगी, फिर से इस नाइट्रोजन के पास उसका लोन पेयर फिर से आ जाएगा और इस ये जो कार्बन रहेगा इसके ऊपर पॉजिटिव साइन आ जाएगा। तो ये कंपाउंड भी हो सकता है या फिर ये कंपाउंड भी हो सकता है। नेक्स्ट रिएक्शन में ये जो ये जो कंपाउंड बना है यहाँ पर जो Cl बना था वो इसके रिएक्ट करता है, इसके साथ रिएक्शन करता है, तो इसका जो कार्बन होता है इसके साथ जुड़ जाता है Cl और इस कंपाउंड का फॉर्मेशन करता है। नेक्स्ट स्टेप में ये जो हमारा यहाँ पर कंपाउंड बना है इसके साथ जो एल्यूमिनियम ट्राइक्लोराइड है वो रिएक्ट करता है। जो एल्यूमिनियम ट्राइक्लोराइड है इससे पहले के वीडियो में भी मैंने बताया था ये लेविस एसिड की तरह कार्य करता है। मीन्स इसके पास ऑक्टेट इनकम्प्लीट होता है तो ये किसी से इलेक्ट्रॉन लेता है और अपने ऑक्टेट को कंप्लीट करने की कोशिश करता है। तो यहाँ पर जो एल्यूमिनियम ट्राइक्लोराइड है ये यहाँ के Cl को अपनी ओर अट्रैक्ट करेगा, ये A L C L four के फॉर्म में बाहर निकल जाएगा। ये जो Cl है ये अपने इलेक्ट्रॉन अपने साथ लेकर जाता है और यहाँ पर ये एल्यूमिनियम के साथ जुड़ता है तो यहाँ पर इसके साथ नेगेटिव साइन लग जाता है और ये अपने इलेक्ट्रॉन अपने साथ लेकर निकलता है, इसलिए इस कार्बन के ऊपर पॉजिटिव साइन आ जाता है। इस टाइप से यहाँ पर कार्बोकेटायन का फॉर्मेशन होता है।
आगे वो जो वहाँ पर कार्बोकेटायन बना है, वो रिएक्ट करता है पॉलीहाइड्रिक फिनॉल से। पॉलीहाइड्रिक फिनॉल से जब ये रिएक्ट करता है तो इस पॉलीहाइड्रिक फिनॉल का जो यहाँ फ़र्स्ट कार्बन होता है, इसके ऊपर अटैक करता है ये कार्बोकेटायन का कार्बन। यहाँ पर इससे जुड़ जाता है। अब हमको पता है कि जो बेंजीन रिंग के सभी कार्बन होते हैं, सिक्स कार्बन के पास सिक्स हाइड्रोजन भी ऐड होते हैं। मीन्स यहाँ पर हाइड्रोजन ऐड था और ये इसके ऊपर अटैक करता है। अब यहाँ पर जैसे ही अटैक करता है तो यहाँ पर हाइड्रोजन भी जुड़ा होता है और ये वाला ग्रुप भी इसके साथ जुड़ जाता है। जैसे ही यहाँ पर ये इसके साथ जुड़ जाता है तो ये जो ये वाला कार्बन होता है, इसकी यहाँ पर टोटल वैलेंसी फाइव हो जाती है। अब यहाँ पर वैलेंसी बढ़ जाती है, इसके कारण ये जो कंपाउंड रहेगा ये अनस्टेबल रहेगा, क्योंकि यहाँ पर वैलेंसी ज़्यादा है, इसकी एरोमेटिसिटी यहाँ पर आ, कम हो गई है, अनस्टेबल हो गई है। तो इसके एरोमेटिसिटी फिर से लाने के लिए ये जो H प्लस रहता है यहाँ से बॉन्ड ब्रेक करके ये बाहर निकलता है। जैसे ही यहाँ से H प्लस बाहर निकल जाता है, माइनस H प्लस के फॉर्म में ये बाहर निकल जाता है, तो यहाँ पर फिर से ये सिंगल बॉन्ड कार्बन जुड़ा होता है और इस टाइप से ये वाले कंपाउंड का फॉर्मेशन होता है। अब आगे के स्टेप में ये जो कंपाउंड बना है इसका होता है हाइड्रोलिसिस। H2O के साथ इसकी रिएक्शन होती है तो यहाँ पर जो NH होता है ये यहाँ से डबल बॉन्ड रहता है, ये ब्रेक होता है। ये जब डबल बॉन्ड यहाँ से ब्रेक होगा तो इस कार्बन के पास दो वैलेंसी आएगी और यहाँ से जो नाइट्रोजन निकलेगा वो भी दो वैलेंसी के साथ NH के फॉर्म में दो वैलेंसी के साथ निकलेगा। अब जो H2O रहेगा उसमें H O H water molecule में जो हाइड्रोजन हाइड्रोजन के साथ जो ऑक्सीजन के बॉन्ड्स रहेंगे दोनों बॉन्ड ब्रेक होंगे तो यहाँ से जो ऑक्सीजन निकलेगा ये भी दो वैलेंसी के साथ निकलेगा। ये जो दो वैलेंसी के साथ ऑक्सीजन निकलेगा ये बॉन्ड बना लेगा इस कार्बन के साथ, तो यहाँ पर हो जाएगा C O C H three, C O C H three. इस स्टेप से यहाँ पर फॉर्मेशन होगा पॉलीहाइड्रोक्सी एसिटोफिनॉन का, या इसी को बोलते हैं two four six tri hydroxy acetophenone. और जो यहाँ से एन एच निकला था और यहाँ के दो हाइड्रोजन थे, ये दोनों हाइड्रोजन यहाँ पर इस एन एच के साथ बॉन्ड बना लेंगे। इस स्टेप से यहाँ पर फॉर्मेशन होगा एन एच थ्री का। ये जो पॉलीहाइड्रोक्सी एसिटोफिनॉन है इसे two four six tri hydroxy acetophenone भी कहते हैं, क्योंकि यहाँ पर ये रहेगा फर्स्ट कार्बन, ये second carbon, third carbon, fourth carbon, fifth carbon and six carbon. तो second, fourth and six carbon पर हाइड्रोक्सी ग्रुप जुड़े हैं, इसलिए इसको बोलेंगे two four six tri hydroxy acetophenone.